बहुजन समाज पार्टी ने आज बीजेपी का एक विकेट गिराया है और जिसका विकेट गिरा है वो क्षेत्रीय उपाध्यक्ष थे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के, जिनका नाम है के के शुक्ला। आज के के शुक्ला की ज्वाइनिंग हुई है। हमारे साथ बात करने के लिए प्रभारी है पश्चिमी उत्तर प्रदेश के शमसुद्दीन जी। शमसुद्दीन जी, के के शुक्ला जी ने आज ज्वाइनिंग की है, आपकी पार्टी की सदस्यता ली है, किस रूप में देखते हैं इसे?
एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी छोड़कर बहुजन समाज पार्टी कार्यकर्ता बनकर जो बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन जी के ऊपर आस्था रखते हुए आज उन्होंने बहुजन समाज पार्टी में शामिल हुए। पहले मैं इनका स्वागत करता हूँ और इनको बधाई देता हूँ कि ये बहुत जिस तरीके से उन्नति करें, आगे बढ़ें। जो शाह सम्मान इनको भारतीय जनता पार्टी में नहीं मिला, बहुजन समाज पार्टी इनका मान सम्मान स्वाभिमान की हमेशा ख्याल रखा जाएँगे, यही मैं कहना चाहता
आपने उम्मीदवार भी बनाया है इन्हें, तो क्या लगता है कि ये यहाँ की जो सीट है, शहर सीट, वो निकाल पाएंगे?
हूँ। ये शहर सीट आप देख लेना, ये बहुत 11 से 12 बजे के बीच में जीतते हुए नजर आएंगे और आपके सबसे पहले प्रत्याशी गाजियाबाद जिले के सबसे पहले जीतते हुए विधायक होंगे।
अच्छा प्रभारी जी, आपसे एक सवाल और पूछना चाहेंगे कि आप ही के बहुजन समाज पार्टी के जो यहाँ पर पुराने पदाधिक-, पदाधिकारी थे वो सपा का रुख बहुत कर रहे हैं आजकल, वो सपा में चले गए, तो क्या उन्हें आपकी पार्टी ने सम्मान नहीं दिया?
देखिए, एक बात मैं आपको बताऊं, सियासत में आदमियों का हमेशा मैंने देखा बहुजन समाज पार्टी का जो कैडराइज वर्कर होता है वो विचारों से जुड़ा होता है, विचारधारा से जुड़ा होता है। विचारधारा से जुड़े होने वाला वो कभी नहीं जाता है, और जो सियासत से जुड़ा होता है उसका तो आना जाना सियासत के मोड़ में आना जाना लगा रहता है।
तो इस सियासत के दौर में क्या जनता पे, जनता के लिए क्या कहेंगे? क्योंकि जनता तो विश्वास करती है, जनता तो उन पर विश्वास करती है कि बहुजन समाज पार्टी पर विश्वास कर रही है, तो बहुजन समाज पार्टी में शमसुद्दीन जी आ जाएं। अब शमसुद्दीन जी किसी और पार्टी में चले गए, फिर वो पार्टी कहेगी कि नहीं ये अच्छे थे, तो ये क्या, ये सिलसिला कैसे?
बहुजन समाज, देखिए, जनता आज पार्टी की विचारधारा से जुड़ती है, व्यक्ति से नहीं जुड़ती है। जो विचारधारा होती है किसी भी दल, राजनीतिक दल की, उससे जनता जुड़ती है, उसी से प्रभावित होके उसी की कार्यशैली पे ही वोट करती है। बहुजन समाज पार्टी एक राजनीतिक के साथ साथ एक आंदोलन है, एक विचारधारा है। उस विचारधारा को देखते हुए आज के के शुक्ला जी ने बहन कुमारी मायावती जी के समक्ष पेश होकर और उन पर आस्था जताते हुए बहुजन समाज पार्टी में शामिल हुए हैं।
तो देखिए, ये थे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के प्रभारी शमसुद्दीन, जिनका साफ तौर पे ये कहना है कि अब के के शुक्ला उनकी पार्टी के हैं, उनकी पार्टी के उम्मीदवार हैं और वो यहाँ से रिकॉर्ड तोड़ मतों से जीतेंगे। गाजियाबाद से कैमरामैन सुनील के साथ ABP Ganga के लिए मैं शक्ति सिंह।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।